Hello and welcome to Gulshad academy. मेरा नाम Gulshad Ansari है और ये आज की जो वीडियो है ये एक हमारे सब्सक्राइबर के लिए है जो कि कमेंट करते हैं कि ब्रदर छत की सीलिंग की 2D drawing कैसे बनाएं, प्लीज़ उसकी कोई वीडियो शेयर करो, मेरा टेस्ट है मंडे को, प्लीज़ शेयर। तो मेरे भाई आपने ये नहीं बताया कि आपको सीलिंग कैसी बनानी है, और मैं हमेशा से कहता हूँ कि नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, एक फीडबैक फॉर्म है, वहाँ पे आप इमेज अपलोड कर सकते हैं, क्योंकि सीलिंग के डिज़ाइन बहुत सारे होते हैं, अलग-अलग तरह की सीलिंग होती है। तो अगर आपका टेस्ट है, हम दुआ करेंगे आप टेस्ट में पास हो जाएं, लेकिन मैं इस मैं कोशिश करूँगा कम से कम, यानी कि ज़्यादा बड़ी वीडियो ना हो, शॉर्ट से शॉर्ट वीडियो में आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाऊँ। तो मैं यहाँ पर गूगल पे या पिंटरेस्ट पे कोई सीलिंग निकाल लेता हूँ, कोई भी डिज़ाइन, तो आप उसको उसकी 2D drawing कैसे बनाएंगे। तो मैं यहाँ पर सर्च करके लाता हूँ एक बार। तो देखिए सीलिंग डिज़ाइन जब सर्च करते हैं तो हमारे सामने बहुत सारी चीज़ें आती हैं, अलग-अलग तरह की सीलिंग आती है। अब पता नहीं कि आपको क्या डिज़ाइन मिल जाए टेस्ट में, किस तरह की आपको सीलिंग मिल जाए, कुछ नहीं कह सकते। क्या साइज़ मिल जाए, क्लासिक मिल जाए, मॉडर्न मिल जाए, मॉडर्न क्लासिक मिल जाए, कंटेम्प्रेरी मिल जाए, बहुत तरह के डिज़ाइन होते हैं। तो यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे इसमें ऊपर कुछ फ़िल्टर दिए होते हैं, तो यहाँ पर आप उसी पर क्लिक करेंगे तो उसी तरह की आपको यहाँ पर सीलिंग मिल जाएगी। तो मैं यहाँ पर कुछ सर्च कर लेता हूँ आपके लिए जिसको मैं दिखा सकूँ। अभी जैसे ये कोई सीलिंग है, यहाँ पर एक सिंपल सी सीलिंग है, मैं आपको इसी का बनाकर दिखाता हूँ। तो मैं इस वाली इमेज को सेव कर लेता हूँ यहाँ से। तो मैंने उसको फोल्डर में सेव कर ली, और अगर मैं यहाँ पर भी 3ds Max में उसको 3D में बनाना चाहता हूँ तो बना सकते हैं, ईजी है। कमेंट करके बताएं अगर आप देखना चाहते हैं कि उसको 3D में कैसे बनाएंगे। तो उनकी जो रिक्वेस्ट है वो 2D के लिए है, 2D drawing. तो मैं autocad ओपन कर लेता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर मैंने ये autocad ओपन कर लिया है। अगर आप चाहते हैं कि मैं autocad के भी ट्यूटोरियल्स बनाऊँ फॉर बिगिनर्स टू एडवांस या एडवांस के, या कोई भी आपकी कस्टम रिक्वेस्ट है तो मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी पूरा करने की। तो यहाँ पर ये मैंने autocad की नई फाइल ओपन कर लिया है, और अगर आपने पहले से autocad सीख रखा है तो आपको ये सारी चीज़ें ऑलरेडी पता होंगी। तो मैं यहाँ पर कंट्रोल we से पेस्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास फ़ोटो आ गया। तो यहाँ पर जब मैं इस सीलिंग को बनाऊँगा तो मेरे पास इसका साइज़ का आइडिया होना चाहिए, या फिर मेरे पास प्रॉपर साइज़ होने चाहिए, तभी हम इस चीज़ को बना सकते हैं। देखिए कोई भी चीज़ करने का एक प्रॉपर तरीका होता है, सारी चीज़ें आपके पास में अवेलेबल होनी चाहिए, तभी आप उस चीज़ को कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सिंपल से ही तरीके से सारी आपको टूल्स मतलब डिटेल्स में नहीं बताऊंगा, मैं आपको तरीका बताऊंगा। तो मैं यहाँ पर इसको टेन फीट बाई ट्वेंटी फीट में इसको डिज़ाइन कर देता हूँ मैं। तो देखिए मैंने जो पेस्ट करके इसको यहाँ पे रखा था फ़ोटो को, मैं इसको ट्रिम कर देता हूँ इसे। तो ये फ़ोटो काफ़ी बड़ा है तो कोई बात नहीं, मैं इसको स्केल से छोटा सा कर लूँगा जिससे मुझे देखने में आसानी रहे। तो मैं मूव करके इसको यहाँ पर रख लेता हूँ, इसको और छोटा कर लेता हूँ। चाहे तो आप स्केल कर लें या फिर इसको ऐसे पकड़ के कर लें और इसको मूव करके इसके पास में रख लें ऐसे। तो ये टेन बाई ट्वेंटी फीट में इसको मैं करने वाला हूँ एडजस्ट, तो वो कैसे होगा? तो फ़ोटो में तो मुझे पूरी नज़र नहीं आ रही, लेकिन जैसा वहाँ से है ऐसा ही इधर से भी होगा। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा, ये चारों तरफ का आउटर बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप वॉल भी दिखा सकते हैं चारों तरफ। जैसे मैं यहाँ पर ऑफसेट कर देता हूँ, अगर मुझे नाइन इंच की वॉल लेनी है तो मैं नाइन इंच इसको ऑफसेट कर लूँगा ऐसे, ठीक है। यहाँ पर ये मैंने कर लिया। अगर इसमें कहीं पर कोई डोर या विंडो है तो आप वो भी दिखाएंगे। तो मैं यहाँ पर इसको फ्लिट कर लेता हूँ ज़ीरो रेडियस देके। तो यहाँ पर मैंने क्लिक किया फ्लिट और रेडियस यहाँ पर हम लेंगे इसमें फ्लिट रेडियस ज़ीरो और इसको हम ऐसे वो कर लेंगे फ्लिट। अब इसमें अगर कहीं पर डोर या विंडो है तो आप वो भी दिखा दें इसमें, ये भी ज़रूरी है। तो अगर यहाँ पर कोई विंडो है आप वो भी दिखा दें। फॉर एग्जांपल फाइव फीट की अगर विंडो है तो आप ऐसे विंडो भी दिखा दें अगर है तो। जो चीज़ें हैं आपको यहाँ पर प्लान में दिखानी पड़ेगी। जैसे यहाँ पर कोई विंडो है तो आप ऐसे इसको इंडिकेट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं कोई ब्लॉक या कोई बाहर से किसी भी चीज़ को यूज़ नहीं करूँगा। वैसे आप अगर काम करेंगे तो लेयर्स पर काम करेंगे, वॉल्स की अलग लेयर लेंगे और विंडो की अलग, डोर की अलग, जो चीज़ें हैं लाइट्स की अलग, सारी चीज़ों की अलग लेयर के हिसाब से ही आप काम यहाँ पर करें तो बेटर रहेगा। तो बात करते हैं वापस सीलिंग पर, जिससे ज़्यादा बड़ा टॉपिक ना हो, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो ये मैंने चारों तरफ का यहाँ पर इसका आउटर बनाना है। तो फॉर एग्जांपल मैं ये आउटर ट्वेल्व इंच का रखना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पर ऑफसेट किया और ट्वेल्व इंच का मैंने यहाँ पर ऑफसेट कर दिया। तो मैंने यहाँ पर ऐसे ऑफसेट कर लिया। तो देखिए अभी यहाँ पर ये फील हो रहा है काफ़ी बड़ा और मेरा यहाँ पर दिख रहा है छोटा। तो ज़रूरत नहीं है बारह इंच का ही रखें, आप इसको बड़ा भी रख सकते हैं। मैं यहाँ पर रख लेता हूँ इसको बीस इंच का मैंने ऑफसेट कर लिया, क्योंकि हमारे पास प्रॉपर साइज़ नहीं है। हम इमेज को देखकर ही एक आइडिया लगा रहे हैं और अपने साइज़ में इसको ढाल रहे हैं। और इसको यहाँ पर आप कर देंगे ट्रिम ऐसे। मैं आपको तरीका बता रहा हूँ बस, और कुछ नहीं। आप फिर अपने हिसाब से इसको बना सकते हैं, आपका काम हो जाएगा। तो यहाँ पर ये आउटर आ गया। अब इसमें होता क्या है, ये सिर्फ ऐसे ही नहीं होता है, इसमें थोड़ा सा ऑफसेट लगा होता है। तो उसके लिए क्या करना होगा बाद में बताऊंगा, अभी पहले इसका प्रॉपर एक कच्चा डिज़ाइन बना लेते हैं। अब यहाँ पर इसमें हम वापस से ऑफसेट करेंगे इसको, ये वाला गैप लेंगे यहाँ पर, ये तो हमने बना लिया चारों तरफ का। अब ये वाला गैप है बीच का, तो ये कितना रखना है, ट्वेल्व इंच, फिफ्टीन, ट्वेंटी, कुछ भी हो सकता है। तो मैं इसको ऑफसेट कर लेता हूँ। जैसे मैं ट्राई करता हूँ यहाँ पर फिफ्टीन इंच करके कैसा दिखता है, तो छोटा दिख रहा है तो मैं इसको ऑफसेट करता हूँ, ट्वेंटी इंच ही कर देता हूँ मैं, ऐसे कर लिया मैंने।
ठीक है, और इसको मैंने कर दिया ट्रिम। तो ये हमारा एक जो इसका डिज़ाइन में मेन मेन चीज़ें थी वो हमारी यहाँ पर डिज़ाइन हो गई। बीच में अगर यहाँ पर कोई शैंडलियर लगा हुआ है तो वो लगा देंगे, या लैंप है हैंगिंग, या फिर सीलिंग फ़ैन है, कुछ भी हो सकता है वो आप यहाँ पर बना देंगे। फॉर एग्जांपल इसमें अगर डोर है तो डोर बना देंगे, नहीं तो ऐसा हो सकता है कि इस जगह पर ओपनिंग हो तो आप यहाँ पर ओपनिंग दिखा दें इस तरीके से, जो भी साइज़ की है। इसको यहाँ पर ऐसे ट्रिम कर दें और दूसरी लाइन बना के उसको डैश लाइन मतलब हिडन लाइन वाली बना दें, क्योंकि हो सकता है यहाँ पर आर्क हो या वैसे ही कोई ओपनिंग बनी हो तो इसको हम उसी तरह का यहाँ पर बना देंगे ऐसे। ठीक है, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा आपको क्या करना है, इसमें क्या क्या चीज़ें लेनी है। अब यहाँ पर ये लाइट्स लगी हुई हैं तो लाइट को थोड़ी सी नॉलेज होनी चाहिए कि आप यहाँ पर जो लाइट लगा रहे हैं उनका साइज़ क्या है, वो राउंड में है या स्क्वायर में है, वो सारी चीज़ें आपको इसी तरह से करनी होंगी। कुछ ये चीज़ें डिटेल में नहीं देते हैं, सिर्फ लाइट का इंडिकेशन रख देंगे यहाँ पर बस। वो उसके बाद में क्लाइंट की सिरदर्दी है, वो किस तरह की मार्केट से लाता है, किस तरह की लगवाता है। तो आप चाहें तो यहाँ पर एक लाइट का ऐसे ही सिंबल बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप यहाँ पर पूरा एक प्रॉपर वो करें साइज़ के हिसाब से। लेकिन अगर आप एक बढ़िया डिज़ाइनर हो और आर्किटेक्ट हो, सारी चीज़ों की नॉलेज रखते हो, तो आप ये सारी चीज़ें अच्छी तरीके से करें। तो इसको यहीं कहीं मैं कंट्रोल शिफ्ट सी प्रेस करके यहीं कहीं इसको ब्लॉक बना लेता हूँ। कंट्रोल शिफ्ट सी से कर लिया था और कंट्रोल वी से इसको पेस्ट कर लिया, तो यहाँ पर ये ब्लॉक बन के आ गया। अब मुझे लाइट यहाँ पर लगानी है, फॉर एग्जांपल मुझे फाइव लाइट लगानी है, तो मैं यहाँ पर या तो लाइन बना लें सेंटर में ही, इसके सेंटर में ऐसे मैं यहाँ पर ऐसे लाइन बना लेता हूँ और इसके सेंटर में एक लाइन बना ली सीधी और इसको आगे तक एक्सटेंड कर लूँगा मैं ऐसे। अब मुझे फाइव लाइट लगानी है तो यहाँ पर एक कमांड देंगे हम जिसका नाम होता है डिवाइड, और इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे और फाइव में डिवाइड कर देंगे। तो ये आपको इस तरह से डिवाइड दिखेगी। इसको सिलेक्ट करके मूव कर देंगे हम। मैंने इसको यहाँ से सिलेक्ट किया, यहाँ पर मूव कर दिया। अब चाहें तो आप कॉपी कर सकते हैं। तो देखिए मुझे फाइव में डिवाइड किया था, लेकिन मुझे सिक्स में करना था क्योंकि मुझे फाइव लाइट्स लगानी थी। तो कोई बात नहीं, अगर आप सिक्स में करना चाहेंगे तो सिक्स में कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, आपके ऊपर डिपेंड करेगा। ये अंदर का जो सेंटर पॉइंट था इनका वो मैं डिलीट कर दूंगा ऐसे ही। अब मुझे दूसरी साइड भी चाहिए तो मैं इसको ऐसे मिरर कर दूंगा यहाँ से। देखिए इजी है, इस तरह की चीज़ें अगर डिटेल में देनी पड़ जाए आपको तो कोई इशू नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं ये वाली लाइट आइडिया से ही रख लूँगा। कुछ आइडिया भी होता है, जब आपका एक्सपीरियंस हो जाता है एक, तो आपको इतना आइडिया हो जाता है कि आप ये चीज़ें वैसे ही रख देंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने एक यहाँ पर रख ली और इसको मैंने फॉर एग्ज़ाम्पल मिरर किया मिड से, ऐसे यहाँ पर रख ली और उसके बाद मैंने यहाँ पर इसको मिरर किया ऐसे। तो अगर बीच में यहाँ पर कोई सीलिंग फ़ैन है तो आप सीलिंग फ़ैन नॉर्मल वैसे भी बना सकते हैं। इसका सेंटर यहाँ से ले लेता हूँ मैं और इसको यहाँ से मूव कर लेता हूँ, फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ से यहाँ पर। अगर ये कोई सीलिंग फ़ैन आप यहाँ पर लगाना चाहते हैं या हैंगिंग लैम्प हो या सीलिंग फ़ैन हो, कुछ भी। तो अगर मुझे सीलिंग फ़ैन ही बनाना है तो सीलिंग फ़ैन बन जाएगा, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर मैंने एस पी लाइन ली और मैं चाहूँ तो एस पी लाइन से बना सकता हूँ या लाइन से भी बना सकते हैं आप। जैसे यहाँ पर मैंने लाइन ली ऐसे, जैसे साइज़ के हिसाब से भी बना सकते हैं आप, कितना बड़ा साइज़ का यहाँ पर फ़ैन लगवाना चाहते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा सारी चीज़ें, आप क्या चीज़ बनवा रहे हैं, कैसे बनवा रहे हैं। तो ये एक आइटम बन गया, यहाँ पर इसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर मैंने क्लिक किया पोलर एरे और इसमें यहाँ पर मैंने बीच में क्लिक कर दिया इसके। तो इतने सारी नहीं होती हैं उसमें, थ्री होती हैं वैसे, तो यहाँ पर मैंने थ्री आइटम ले लिया ऐसे। तो ये सीलिंग फ़ैन का इंडिकेशन हो गया। ये एक इंडिकेशन ही होते हैं जो हमें दिखाने होते हैं। तो ये तो हमारी सीलिंग बन गई। अब इसमें ज़रूरत की सारी डायमेंशन आपको दिखानी पड़ेंगी, जैसे इंटीरियर जो क्लियरेंस है, जैसे टेन फीट का हो गया, और यहाँ पर जो इंटीरियर क्लियरेंस है वो हम यहाँ पर दिखाएंगे पूरा। उसके बाद लाइट की डिस्टेंस दिखाएंगे, यहाँ से यहाँ तक लाइट लाइट की कितनी डिस्टेंस है। उसके बाद आप यहाँ पर डायमेंशन ले सकते हैं, कंटिन्यू डायमेंशन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे नीचे कंटिन्यू, और इसके ऊपर क्लिक करके आप ऐसे क्लिक कर देंगे तो आपको सारे इसकी डायमेंशन मिल जाएगी। तो ये भी आपको दिखानी ज़रूरी होती है कि ईच आइटम के बीच में कितनी डिस्टेंस आप दे रहे हैं यहाँ पर, उसी हिसाब से आप ये इस चीज़ों को रखेंगे। और इस डायरेक्शन में भी आपने क्या-क्या स्पेस दिया है तो वो सारी चीज़ें आपको क्लियरेंस में देनी होगी, ये सारी डिटेल आपको देनी होगी इसमें। तो यहाँ से इसका सेंटर पॉइंट कितना है, फिर इंडिविजुअल भी दे सकते हैं ऐसे वन बाई वन, या कंटिन्यू डायमेंशन को यूज़ कर सकते हैं। आप कमेंट करके मुझे बताएं, मैं ये सारी चीज़ें आपको डीपली भी सिखा दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। किसी दिन ऐसे ही लॉन्ग वीडियो बना के डाल दूंगा, जितने भी ज़्यादा कमेंट आएंगे इस वीडियो के ऊपर, लाइक आएंगे, उसी के हिसाब से उतनी जल्दी कोशिश करूँगा इस चीज़ को करने की। तो ये आ गया। अब इसमें आपको सेक्शन भी दिखाने पड़ेंगे। अब सेक्शन बनाने के लिए आप इसको, इसमें आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप चाहें तो इसमें दो सेक्शन काट सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एक सेक्शन यहाँ से काट लें इस साइड को देखता हुआ, ठीक है, यहाँ पर एक सेक्शन ऐसे काट सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। सेक्शन का वो आइकन सा बना देंगे यहाँ पर, आपने अगर बनाए भी होंगे कभी पहले तो ये सारी चीज़ें वैसे बनी बनाई होती हैं। तो मैं यहाँ पर अगर सेक्शन काटना चाहता हूँ इस तरीके से तो वो सेक्शन भी कट जाएगा। तो सेक्शन काटने के लिए मैं नीचे की लाइन बनाऊँगा फ्लोर की, यानी कि, और उसके बाद में टॉप, यानी कि जो ये तो फ्लोर हो गया हमारा, फ्लोर का लेवल। यहाँ से वॉल भी ले लो आप अपनी इसमें, यहाँ पर मैंने क्लिक किया लाइन और ये सब वॉल ले लेता हूँ, नीचे तक आ जाएंगी और ये वॉल के अंदर की थिकनेस आ जाएगी यहाँ पर ऐसे, ठीक है। ये चीज़ें डिलीट कर दो, ट्रिम यानी कि ऐसे। अब मुझे टॉप जैसे दस फीट पे जो है ना हमारा आरसीसी का स्लैब डला हुआ ये है और इसकी थिकनेस फॉर एग्जांपल फाइव इंच है, दिखाने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे हम दिखा देंगे और ऊपर के आइटम को कर देंगे यहाँ से ट्रिम।
अब ये तो आरसीसी का स्लैब हो गया, ये नीचे का फ्लोर हो गया, इसको भी आप थिकनेस दिखा दीजिए यहाँ पर ऐसे ही, ठीक है। ये नीचे का फ्लोर हो गया, बीच में स्पेस बचा हुआ है। अब मुझे सीलिंग दिखानी है, तो उसके बाद हमें क्या-क्या दिखाना पड़ेगा इसमें वो दिखा देंगे हम। जैसे यहाँ पर ये वाला आइटम है, इसको मैंने यहीं से ऊपर से लाइन ले ली, तो ये वाला मुझे दिखाना है। ये यहाँ से फ्लोर से इसका फिनिश कितना रखना है, फॉर एग्जांपल मुझे यहाँ पर रखना है नाइन फीट, फॉर एग्जांपल ये वाली साइड मुझे नाइन फीट रखनी है, तो ये नाइन फीट आ जाएगी। उसके बाद मुझे इसकी थिकनेस रखनी है वन इंच, तो वन इंच थिकनेस दे दूंगा मैं। ये सारी डिटेल देनी पड़ेगी, वन इंच कम रहेगी। ये सारी चीज़ें आपको मतलब माइंड में होनी चाहिए कि कैसे होगा। अब यहाँ पर क्या होगा, मतलब मटेरियल भी अलग अलग होते हैं, कोई इसको पीवीसी में बनवा सकता है, कोई इसको जिप्सम बोर्ड में बनवा सकता है, कोई इसको पीओपी में जो लिक्विड वाली होती है, एक, एक तो जिप्सम बोर्ड की भी बनती है, जो पीओपी होती है जो लिक्विड बना के उससे बनाया जाता है उससे भी बना सकते हैं। बहुत सारे मटेरियल्स हैं जिससे ये सीलिंग बनाई जा सकती है। तो यहाँ पर क्या होता है, अंदर यहाँ पर ऐसे जो कॉब लाइट होती है वो बनी हुई है, तो उसके लिए जगह बनी होती है, पता होगा आपको। तो यहाँ पर अगर मैं चाहता हूँ इससे दो इंच अंदर, तो यहाँ पर दो इंच का मैंने एक सर्किल बनाया और ये मुझे कितना लेना है, फॉर एग्जांपल चार इंच लेना है, तो मैं ऐसे बंद कर दूँगा, तो ये इस तरीके का बन जाएगा, इस तरह की शेप बनेगी वहाँ पर ये। अब चाहे तो इसको भी यहाँ से मिरर कर लें, मिरर एक तरफ बना ले, दूसरी तरफ मिरर कर दें। अब ये बीच वाला भी अगर इसी के फेस में है तो ये भी ऐसे ही बन जाएगा, ये यहाँ पर बनेगा। देखिए ये तो यहाँ पर हो गया हमारा, ये मैच करना ज़रूरी है, डायमेंशन बिल्कुल मेजरमेंट इक्वल होना चाहिए आपका, जैसे प्लान में है वैसे ही सेक्शन में भी होना चाहिए। तो यही चीज़ अगर यहाँ पर बनानी है और इतना ही गैप देना है तो इसी से बन जाएगा। इसको मैं मिरर कर देता हूँ ऐसे, इसको पूरा ही ले लेता हूँ मैं, थोड़ा नहीं ऐसे, और इसको मिरर कर लूँगा ऐसे, ठीक है। अब मैं यहाँ से इसको मूव करता हूँ इस जगह पर और इन इस वाली चीज़ को फिर से मिरर करूँगा ऐसे और इसको एक्सटेंड कर दूंगा ऐसे, तो देखिए ऐसे हो जाएगा ये। अब यहाँ पर क्या होगा, ये ऊपर का गैप खाली रहेगा आरसीसी स्लैब के, ये तो आरसीसी स्लैब हो गया आपका, ठीक है, ये तो आरसीसी स्लैब हो गया पूरा का पूरा। ये इसमें बीच में गैप आ जाएगा, यानी कि जो हमारा इसका स्ट्रक्चर बनेगा वो आ जाएगा इसमें जितने में भी आएगा, और ये हमारी चीज़ आ जाएगी यहाँ पर, और ये हमारा दूसरा एक लेवल फिक्स रहेगा और बीच वाला पार्ट आ जाएगा ये वाला, और यहाँ पर हमारी कोब लाइट लग जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर बीच में अगर कोई लैंप है तो लैंप आ जाएगा।
ठीक है। अगर सीलिंग फ़ैन है तो सीलिंग फ़ैन आ जाएगा। ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा क्या चीज़ आएगी इसमें। तो यहाँ पर आपको अगर दिखाना है तो यहाँ पर डोनट बना सकते हैं जिसमें inner radius zero, outer radius one inch. तो मुझे यहाँ पर रखनी है, ये एक तरह से कोव लाइट हो गई। अब प्रेजेंटेशन दिखाने के बहुत सारे तरीके होते हैं, आप इसको किसी भी तरीके से दिखा सकते हैं। अब यहाँ पर इसमें लाइट आएगी तो लाइट के लिए आप चाहें तो इसमें यहाँ पर ऐसे ले लें, ये यहाँ पर आएगी लाइट। तो लाइट के लिए कुछ ज़्यादा भी नहीं करें तो इतना तो दिखाई दें ऐसे लाइट सी। इसको भी मिरर कर देता हूँ मैं, ये लाइट आ गई। चाहे तो कुछ लोग क्या करते हैं ऐसे कर देते हैं, लाइट का एक जो है थोड़ा सा सैम्बल सा बन जाता है। इसको मैं थोड़ा सा कॉपी कर लेता हूँ। कुछ लोग हैच यूज़ करते हैं कलर वाले, कोई मतलब आपके ऊपर डिपेंड करेगा आप कैसे प्रेजेंट कर सकते हैं, ऐसे लाइट दिखा सकते हैं आप। ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप कितनी अच्छी प्रेजेंटेशन बनाना चाहते हैं, किस हिसाब से दिखाना चाहते हैं, ऐसे ही दिखा देंगे, ये हो जाएगा। यहाँ पर भी आपको सारी मेज़रमेंट दिखानी होंगी। इसको मैं ट्रिम कर देता हूँ। इसमें आपको मेजरमेंट दिखानी पड़ेगी, यहाँ से यहाँ तक लिखना भी पड़ेगा कि ये फ्लोर है, फिनिश फ्लोर। इसको थोड़ा सा चाहे आगे बढ़ा लो फ्लोर को ऐसे, क्योंकि आसपास और भी चीज़ें हो सकती हैं ऐसे। तो इसको आप यहाँ पर इंडिकेट कर दो कि ये फ्लोर का लेवल है। देखिए डिटेल बनाने में बहुत टाइम लगेगा ये सारी चीज़ें, तो मैं आपको एक क्विक वे में समझा रहा हूँ जिससे आप इसको आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पर मैं टेक्स्ट लिख लूँगा, ठीक है, मैं इसको लिख लेता हूँ यहाँ पर, जैसे फिनिश फ्लोर लिख लेते हैं, कुछ भी लिख देते हैं, या एफ एफ एल लिख देते हैं, ठीक है, फिनिश फ्लोर लेवल। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। फिनिश लेवल लिख दिया मैंने इसको, ये आ गया। इसमें अब आपको सारी एनोटेशन डालने पड़ेंगे, जैसे ये फिनिश लेवल हो गया। अब बीच में जैसे ये लाइट है तो इसके बारे में आपको बताना पड़ेगा। लीडर ले सकते हैं या लाइन से भी काम चल जाएगा, लाइन लें ऐसे और यहाँ पर आप लिख सकते हैं, टाइप कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैंने लिखा था फिनिश लेवल, इसको आप कॉपी करें यहाँ से और यहाँ पर रखें इसे, फिनिश लेवल था ये, तो यहाँ पर मैं इसको नाम दे दूँगा लाइट, एलईडी लाइट या कंसील्ड लाइट या जेसीबी स्पॉट लाइट या कुछ भी होगा। अब जैसे ये है, कुछ लोग क्या करते हैं इनका लीजेंड लगा देते हैं। लीजेंड मतलब एक तरफ से एक यहाँ पर शेड्यूल सा बना देते हैं, टेबल सा, उसमें ये सारे आइकन रख देते हैं और उनका यहाँ पर नाम दे दिया जाता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं सिखाने के लिए, स्टेप बाय स्टेप आपको सारी चीज़ सिखा दूंगा। इसको, इसको बहुत सारे नाम देते हैं, इसको कोई तो हिडन लाइट का नाम दे देता है, कोई कोव लाइट दे देता है, पता नहीं क्या क्या नाम इसके रखे हुए हैं। तो मैं इसको फॉर एग्जांपल मैंने दे देता कोव लाइट या हिडन लाइट नाम दे देते हैं यहाँ पर।
तो ये इस तरह से आ जाएगी। यहाँ पर मैंने फिनिश लेवल दिखाई दिया है कितना है और ये वाला लेवल कितना है यहाँ पर दिखा दो, ठीक है। यहाँ पर ये खाली स्पेस आ जाएगा, यानी कि इसको भी आप चाहें तो नाम दे सकते हैं, यहाँ पर ऐसे ही लीडर दे सकते हैं, एरो भी बना सकते हैं, लीडर से भी ले सकते हैं, आप ऐसे ही भी एरो बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप लीडर से ही लें, ऐसे भी बना सकते हैं। इसको हेच से फिल भी कर सकते हैं एरो को, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। अभी देखिए ये थोड़ा सा इसको रोटेट कर दो, आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है प्रेजेंटेशन बनाना, कैसे क्या चीज़ दिखानी है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ इसको empty space for ceiling structure. तो ये भी आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप इसमें क्या क्या डिटेल, आपको ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल इसमें ओपन करनी चाहिए, जिससे कॉन्ट्रैक्टर को या जो काम करने वाले कारीगर होते हैं उनको प्रॉब्लम ना हो समझने में, आसानी रहे, ठीक है। तो यहाँ पर इसी तरह से देंगे। बीच में यहाँ पर अगर कोई वुडन वर्क है तो इसको नाम दे सकते हैं यहाँ पर, ये यहाँ पर इसको, इसको भी आप लीडर दे सकते हैं ऐसे यहाँ पर ऐसे करके इसको नाम डाल सकते हैं यहाँ पर। ये आप जितना इसमें कुछ भी अगर टेक्निकल चीज़ अपने यूज़ की है कोई अलग से तो उसको यहाँ पर लिख दें, आसान रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर पेंट करना है वुडन का या वुडन स्ट्रिप्स लगानी है तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने क्या डिज़ाइन दिया है। तो मैंने यहाँ पर लिखा फिनिश, तो ये ऐसे आ जाएगा। अब आप इसको नाम भी देंगे, इसको आप चाहे तो यहाँ से उठा के यहाँ पर रख सकते हैं बराबर में, इसको आप यहाँ पर देंगे, यहाँ पर इसको नाम दे देंगे जैसे सीलिंग प्लान ऐसे, और इसको नाम दे देंगे सेक्शन का, इसको हम यहाँ पर नाम दे देते हैं। जैसे आप दो तरह से भी सेक्शन काट सकते हैं, जैसे मैंने ये वाला काटा है, आप दूसरा सेक्शन भी बना सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर इसको नाम दिया सेक्शन ए टू ए, तो इसमें यहाँ पर आप इसको कॉपी कर लें, यहाँ से यहाँ पर रखें, सॉरी इसको पूरे को ही ले लेता हूँ मैं कॉपी। तो यहाँ पर मैं इसमें ले लेता हूँ कॉपी करके इस टेक्स्ट को यहाँ पर रख लूँगा। देखिए autocad बहुत ईजी है autocad को यूज़ करना, बट आपके पास जो है ना टेक्निक होनी चाहिए एक तो, और आपको नॉलेज होनी चाहिए कि आपको बनाना क्या है। आपको अगर यही नहीं पता कि क्या बनाना है तो आप कुछ भी नहीं बना पाएंगे। अब उसके बाद आपको इस साइड से भी अगर सेक्शन काटना है तो आप ऐसे भी सेक्शन काट सकते हैं। जो जो चीज़ें इसमें दिखाई हैं आप सेम वही चीज़ें यहाँ पर भी दिखा सकते हैं। तो ये वीडियो कैसी लगी, और उम्मीद करता हूँ जिनकी ये कमेंट थी उनकी, उनको वो अपने टेस्ट में पास हो जाएं, इंटरव्यू में पास हो जाएं और उनकी जॉब लग जाए। तो अगर आपके पास भी इसी तरह के कोई आइडियाज़ हैं, आप मुझे सेंड करें, कमेंट करें, नीचे फीडबैक फॉर्म दिया है उसके थ्रू मुझे भेज सकते हैं और कमेंट करके बताएं कि आप मेरे से क्या-क्या इसमें और सीखना चाहते हैं। मैं इसका अगर एक लॉन्ग ट्यूटोरियल भी बनाऊं जिसमें पूरा autocad की जितनी ज़रूरत की चीज़ें हैं किसी ड्राइंग को बनाने के लिए, वो प्रॉपर कैसे बनाएंगे। तो जितने ज़्यादा कमेंट आप लोगों के आएंगे मेरे पास, लाइक जितने ज़्यादा आएंगे, आप लोगों का जितना प्यार मुझे मिलेगा उतनी जल्दी मैं आपके लिए उतना अच्छा अच्छा काम करूँगा। तो वीडियो कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर कमेंट करके बताएं। वीडियो को थोड़ा सा जल्दी जल्दी करने की कोशिश की है मैंने, मतलब इस काम को, जिससे ज़्यादा बड़ी वीडियो ना हो, छोटा ही टॉपिक था, ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं था। वीडियो भी इसीलिए बनाई कि उन्होंने कहा कि मेरा मंडे को टेस्ट है, बस इस बात को देख के मैंने ये बनाई है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। और हाँ, अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.